जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आपका एक बार फिर स्वागत है आपके अपने सैनिक वेलफेयर यूट्यूब चैनल में। दोस्तों AGI की तरफ से बहुत बड़ी घोषणा की गई है और वो घोषणा 31 मई से लागू हो जाएगी, यानी कि सारा प्रोसीजर हो चुका है। 21 अप्रैल को बोर्ड ऑफ गवर्नर्स AGI के उनकी मीटिंग हुई थी, उस मीटिंग में ये फैसला लिया गया है। यह बहुत बड़ी घोषणा मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि जब मैं आपको ये बताऊंगा तो पता चलेगा कि रियली जो जवान 30 अप्रैल 2022 को रिटायर्ड हुए हैं और जो जवान 31 मई 2022 को रिटायर्ड हो रहे हैं, दोनों के बीच में कितना बड़ा गैप है, कितना बड़ा अंतर आया है और दोनों में क्या, किसको क्या फ़ायदा मिलेगा वो आपको पता चलेगा जैसे ही आप यहाँ देखेंगे। देखिए दोस्तों, ये लेटर है आपके पास 6 मई 2022 का, ArmyGroupInsurance सेना मुख्यालय की तरफ से जारी किया गया है और जिसमें लिखा गया है subject review of extended insurance EI scheme, यानी कि एक्सटेंडेड इंश्योरेंस जो स्कीम है AGI की, उसको रिव्यू किया गया है। अब मैं आपको यहाँ छोटे बहुत ही संक्षिप्त में बताता हूँ कि जो मई से पहले रिटायर्ड आ चुके हैं, बहुत पहले की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, अभी इमीडिएट की बात कर रहा हूँ, क्योंकि बीच में इस पॉलिसी में बहुत कई बार बदलाव हुए हैं, वो आप AGI की वेबसाइट पे देख सकते हैं और उसके लिए मैं वीडियो बनाया है एक, वहाँ भी डिटेल में देख सकते हो। लेकिन यहाँ इम्पोर्टेंट जो समझने वाली बात है वो ये है कि अब तक ऑफिसर्स को वन टाइम नॉन रिफंडेबल, ये ध्यान देने वाली बात है, one time non refundable subscription जाता था और उनको अफसर्स को 10 लाख का इंश्योरेंस कवर था और जेसीओ और जवानों को 5 लाख का इंश्योरेंस कवर था। पीरियड अफसर्स का रिटायरमेंट के 20 साल या 80 साल तक, दोनों में जो पहले आ जाता है उस समय तक जेसीओ और जवानों के लिए रिटायरमेंट के 30 साल, यानी आज रिटायर्ड हो रहे हैं तो उसे 30 साल बाद तक या 75 इयर्स एज, दोनों में से जो पहले आ जाएगा उस समय ये स्कीम से वो आउट हो जाएगा। तो यहाँ जो भी ये स्कीम थी, अगर कोई अपनी उम्र के हिसाब से या सर्विस के हिसाब से पूरा स्कीम का जो टर्म्स एंड कंडीशन है पूरी हो जाती थी तो आपको कुछ नहीं मिलता। जो अब से पहले स्कीम थी, उससे प्रीवियस स्कीमों में कई बार ऐसा हुआ है कि आपको मिलता भी था और आपको नॉन रिफंडेबल भी था, यहाँ clear one time non refundable. But अब जो ये स्कीम आपके लिए आई है इसमें सब्सक्रिप्शन वन टाइम है, लेकिन ये रिफंडेबल है, जो आपसे कटेगा वो आपको मिलेगा।
उसमें क्या है, अफसर से अब कट रहा है 1,60,000 और अफसर्स को इंश्योरेंस कवर दी जा रही है 15 लाख रुपए की। वहीं दोस्तों जवानों को और JCOs को इनका सब्सक्रिप्शन 68,000 है और 7.5 लाख रुपए की इंश्योरेंस कवर है। अगर ये जो प्राइमरी मेंबर हैं खुदा ना खास से उनकी डेथ हो जाती है तो ये अमाउंट आपके नेक्स्ट ऑफ किन स्पाउस जो आपके नॉमिनी हैं उनको मिलेगा। अगर आप ये टर्म एंड कंडीशन पूरी हो जाती है उसके बाद ये जो आपका पैसा कटा है ये पैसा आपको मिल जाएगा। जब यानी कि ये टर्म्स एंड कंडीशन भी पूरी हो गई, जवान जेसीओ जवान को रिटायरमेंट के 30 साल के बाद या 75 साल की उम्र पहुंच गए और वो जीवित है तो उनको उनका रिफंड के सब्सक्रिप्शन का पैसा मिल जाएगा। लेकिन जबकि पहले ये स्कीम में ऐसा नहीं था। तो दोस्तों ये इंश्योरेंस जो ExtendedInsuranceScheme है पोस्ट रिटायरमेंट उनके लिए ये बड़ी ही खुशखबरी की बात है, क्योंकि जो 30 अप्रैल को रिटायर्ड गए हैं उनका पैसा सब्सक्रिप्शन का जो वन टाइम कटा है वो रिफंड नहीं होगा। लेकिन अब क्या है, आप अगर आप सर्वाइव करते हो ये पीरियड से ज़्यादा तो आपका जो कंट्रीब्यूशन का पैसा है वन टाइम जो आपने सब्सक्रिप्शन दिया वो आपका रिफंड हो जाएगा। और जितने भी ex servicemen हैं उनके ExtendedInsurance का जो सर्टिफिकेट है आप अपना अपना चेक कर सकते हैं कि वो आपका रिफंडेबल है या नॉन रिफंडेबल है, क्योंकि वो उस समय के हिसाब से जब आप रिटायर्ड आए थे उस समय की स्कीम के हिसाब से हैं कि वो आपका रिफंडेबल है या नॉन रिफंडेबल है। तो दोस्तों ये थी जानकारी आज की इस वीडियो में। इसी तरीके की किसी अन्य वेलफेयर की जानकारी के साथ मिलेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।